परिचाए छात्रों, क्या तुम चानते हो कि बहुपद क्या होता है? सर, बहुपद एक ऐसा व्यांचक होता है जिसमें दो से ज्यादा बीजिये पद होते हैं. और क्या तुम बता सकते हो कि यह किस प्रकार का बहुपद है? सर, क्या ये दोईघाद बहुपद है? सही, या दोईघाद बहुपद है. जब हम इस बहुपद को शूने के बराबर करते हैं, तो हमें दोईघाद समिकरण प्राप्थ होता है. आज हम दुई घात समीकरण के बारे में विस्तार से अध्यान करेंगे उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करदे में सक्षम हो जाएंगे दुई घात समीकरण को समझना गुणन खंडों द्वारा दुई घात समीकरण को हल करना दुई घात समीकरण का पूण वर्क बना कर हल करना मूलों की प्रकृती समझाना दुई घात समीकरण दुई घात समीकरण का एक उधारन इस प्रकार है यह इसे दुई घात यानी कोईड्रेटिक बनाता है Quadratic नाम Quet से आया है जिसका अर्थ वर्ग होता है क्योंकि चर वर्ग हो जाता है जैसे X वर्ग इसे घाद दो का समीकरण भी कहते हैं क्योंकि X पर दो लगा होता है दोई घाद समीकरण का मानक रूप इस प्रकार है AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर शूने यहां अक्षर A, B और C गुणांख हैं इनका मान कुछ भी हो सकता है केवल A शूने नहीं हो सकता अक्षर X एक्षर या अज्यात है दोई घाद समीकरण का उधारण हम जाच करेंगे कि दिया गया समीकरण दोई घाद समीकरण है या नहीं हल यहां LHS बराबर X तीन एक्स जमा चार बराबर तीन एक्स का वर्ग जमा चार एक्स के अताह एक्स गुणा तीन एक्स जमा चार बराबर X वर्ग जमा एक को पुना इस प्रकार लिखा जा सकता है इसलिए हमें दो एक्स का वर्ग जमा चार एक्स घटा पांच बराबर शुने प्राप्थ होता है तीन एक्स का वर्ग जमा चार एक्स बराबर X वर्ग जमा पांच ये एक्स वर्ग जमा बी एक्स जमा सी बराबर शुने के रूप में है अताहा दिया गया समिकरण दुई घाट समिकरण है। जमा C बराबर शूने का मूल कहते हैं, जहां A शूने नहीं है। हम ये भी कह सकते हैं कि X बराबर अलफा दुई घाट समिकरण का हल है। यहां ये समिकरण को संतुष्ट करता है। दुई घाट बहुपद AX वर्ग जमा BX जमा C के 0 और दुई घाट समिकरण AX का वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 के मूल समान होते हैं। गुणन खंडों द्वारा दुई घाट समिकरण का हल एक समिकरण X वर्ग घाटा 9X जमा BX बराबर 0 लीजिए। हल चरण एक पहले दुई घाट समिकरण X वर्ग घाटा 9X जमा BX बराबर 0 का गुणन खंडन कीजिए। चरण दो दो ऐसी संख्याएं प्राप्त कीजिए जिनका योग 9 हो और जिनका गुणन फल 20 हो। ये संख्याएं 4 और 5 हैं। X घाटा 4, X घाटा 5 बराबर 0 चरण 3 अब X का ऐसा मान प्राप्त कीजिए कि इन कोश्ठकों का गुणन फल 0 हो। इसका अर्थ है कि या तो X घाटा 4 बराबर 0 या X घाटा 5 बराबर 0 होगा। अताह X बराबर 4 या X बराबर 5 है। आप इन उत्तरों की जाच समीकरण में 4 और 5 को रखके कर सकते हैं। X कवर्ग घाटा 9 X जमा 20 मान 4 रखने पर हमें ये प्राप्त होता है। चार कवर्ग घाटा 9 गुणा 4 जमा 20 बराबर 16 घाटा 36 जमा 20 बराबर 09। इन तीन आसान चर्णों को याद रखे और आप दुई घाट समीकरण को हल करने में सक्षम हो जाएंगे। उधारण मान लिजिए कि हम X वर्ग घाटा 5 X जमा 6 बराबर 0 को हल करना चाहते हैं। हम दुई घाट का गुणन खंड करने के लिए दो ऐसी संख्याओं को प्राप्त करेंगे जिनका योग घटा 5 हो और जिनका गुणन फल 6 हो। अब घटा 3 गुणन घटा 2 बराबर 6 और घटा 3 जमा घटा 2 बराबर घटा 5 प्राप्त होता है। अथा ये दो संख्याएं घटा 3 और घटा 2 हैं। हमें दो संख्याओं घटा 3X, घटा 2X का प्रियोग घटा 5X को लिखने के लिए करते हैं और गुणन खंड करते हैं। अतहा गड़ना करने पर हमें x घटा 3 बराबर 0 और या x घटा 2 बराबर 0 प्राप्त होगा। इस प्रकार एक्स बराबर 3 या एक्स बराबर 2 ये दो हल हैं। उधारण अब मान लिजिए कि हम एक्स कवर्ग घटा 3 एक्स घटा 2 बराबर 0 को हल करना चाहते हैं। हम ऐसी दो संख्याओं को प्राब्त करेंगे जिनका योग घटा 3 और जिनका गुड़न फल घटा 2 हो। आप चाहें जितनी भी कोशिश कर लें आपको ऐसी दो संख्याओं नहीं मिलेंगी अताहा इस समीकरण का गुड़न खंड नहीं होगा। इसके लिए हमें एक अलग तरीके की जरूरत होगी। उसे हम अगली स्क्रीन में सीखेंगे। दुई घात समीकरण का पूर्ण वर्ग बना कर हल। यदि समीकरण का गुड़न खंड नहीं होता है तो इस विधी से दुई घात समीकरण को हल करते हैं। किसी बीजिये व्यानजक को एक वर्ग जमा एक अन्य पत के रूप में लिखना सुविधा जनक होता है। दूसरा बद एक्स के गुणांग को दो से विभाजित करके वर्ग बना कर प्राप्त करते हैं। किसी भी दुई घात समीकरण को इस विधी से हल करने के लिए पुनर वैवस्थित कर सकते हैं। इस उधारण को देखें। माले हम एक्स वर्ग जमा छे एक्स को हल करना चाहते हैं। एक्स वर्ग जमा छे एक्स को एक वर्ग जमा एक और पत की रूप में फिर से लिखें। एक्स का गुणांग छे है। छे को दो से विभाजित करते हैं और इसका वर्ग करने से नौ प्राप्त होता है। x वर्ग जमा 6x बराबर x वर्ग जमा 6x जमा 9 घटा 9 बराबर x जमा 3 का वर्ग घटा 9. उधारण 2x का वर्ग जमा 20x जमा 3 बराबर x वर्ग को प्राप्त करने के लिए 2x वर्ग जमा 20x जमा 3 बराबर 0 को पुना लिखे ये इस प्रकार होगा. यहां x का गुणांक 10 है दस को 2 से विभाजित कीजिये और 25 प्राप्त करने के लिए इसका वर्ग कीजिये ये इस प्रकार होगा. हम जानते हैं कि 2x वर्ग जमा 20x जमा 3 को पुना लिखा जा सकता है. इसलिए हम समीकरण को निम्न रूप में पुना लिख सकते हैं. दोनों पक्षों को 2 से विभाजित करने पर हमें 23.5 प्राप्त होता है. दोनों पक्षों का वर्ग मूल लेने पर हमें x बराबर घटा 0.152 या x बराबर घटा 9.85 प्राप्त होगा. मूलों का चरित्र बीवर्ग घटा 4ac को दुई घटा 4ac को दुई घा समीकरण का विविक्तिकर कहते हैं. यदि बीवर्ग घटा 4ac बराबर 0 से तो दुई घा समीकरण के दो भिन्य वास्तविक मूल होते हैं. यदि बीवर्ग घटा 4ac बराबर 0 से तो दुई घा समीकरण के दो भिन्य वास्तविक मूल होते हैं. यदि बीवर्ग घटा 4ac छोटा है 0 से तो दुई घा समीकरण का कोई वास्तविक मूल नहीं होता है. उधाराण मान लिजिए कि हम x वर्ग घटा 3x घटा 2 बराबर 0 को हल करना चाहते हैं. मानक रूप ax का वर्ग जमा bx जमा c बराबर 0 से इसकी तुलना करने पर हम a बराबर 1, b बराबर घटा 3 और c बराबर घटा 2 प्राप्त करते हैं. आईए इन मानों को सूत्र में रख कर और गड़ना करने पर हमें 3 जमा या घटा वर्ग मूल 17 बटे 2 प्राप्त होता है. ये हल सही है. क्या आप जानते हैं? बहुत सी लोग मानते हैं कि बेबो लोनिया निवासियों ने सर्व प्रथम दुई घात समिकरन को हल किया था. वास्तों में ब्रह्म गुप्त 598 से 665 इस्वी तक ने AX वर्ग जमा BX बराबर C के रूप के दुई घात समिकरन को हल करने के लिए व्यापक सूत्र दिया था. सारांश आईए हमने जो कुछ सीगा है उसे संक्षेप में दोहराएं. एक्स चरवाला एक दुई घात समिकरन AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 के रूप का होता है जहां A, B, C वास्तविक संख्याएं और A 0 के पराबर नहीं है. किसी वास्तविक संख्या अल्फा को दुई घात समिकरन AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 का मूल कहते हैं. यदि A, अल्फा वर्ग जमा B, अल्फा जमा C बराबर 0 हो. दुई घात बहुपद AX वर्ग जमा BX जमा C का 0 और दुई घात समिकरन AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 का मूल समान होता है. यदि हम AX वर्ग जमा BX जमा C, A शून के पराबर नहीं है, इसका दू रेखिक गुणन खंडों में गुणन खंडन कर सकें, तो प्रते गुणन खंड की 0 से सम्तुलेता स्थापित करके दुई घात समिकरन AX का वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 ने प्राब्त किया जा सकता है. किसी दुई घात समिकरन को पूर्ण वर्ग बना कर भी हल कर सकते हैं. किसी दुई घात सूत्र दुई घात समिकरन AX वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 ने के बना कर सकते हैं. किसी दुई घात समिकरन AX का वर्ग जमा BX जमा C बराबर 0 में होता है. किसी दुई घात समिकरन के दो भिन वास्तविक मूल होते हैं. यदि बी वर्ग घटा 4AC बराबर 0 है, तो दुई घात समिकरन के दो बराबर यानि समपाती वास्तविक मूल होते हैं. यदि बी वर्ग घटा 4AC छोटा है 0 से, तो दुई घात समिकरन का कोई वास्तविक मूल नहीं होता है. जब जात समिकरन का कि दोटा। वास्तविक मूल होते हैं. झाल झाल